नमस्कार, स्वागत करते हैं एक और फ्रेश वीडियो में। रफ्तार के आज में हम बात करेंगे Mahindra Thar Roxx 15 अगस्त को लॉन्च होने वाली है। इंडिपेंडेंस डे के दिन आप सबको तो पता ही है, मैं आपको बता दूँ यहाँ पर हम बात करेंगे कुछ यहाँ पे वीडियो सामने आई हैं जहाँ पर इंटीरियर दिखाया गया है महिंद्रा थार फाइव डोर का, यानी Mahindra Thar Roxx का। मैं आपको बता दूँ यहाँ पर जो ये बेज कलर का इंटीरियर दिखाया गया है, यानी कि आपने X U V seven double O में जैसा इंटीरियर देखा है, या फिर अगर हम बात करें उनकी एक्स you we तीन सौ में जैसा इंटीरियर यानी वाइट कलर का जैसा देखने को मिलता है, वैसा इंटीरियर देखने को मिला है मिला है। सनरूफ आपने देखा होगा एडवर्टीजमेंट में उन्होंने पैनारोमिक सनरूफ दिखाया, यानी पूरा मून रूफ दिखाया है। तो क्या आपको यहाँ पे सनरूफ, मून रूफ और बिना सनरूफ के भी मिलेगी? तो जी हाँ दोस्तों, आपको मिलेगी ज़रूर महिंद्रा थार फाइव डोर। बहुत सारे वेरिएंट आपको इसमें मिलेंगे। हो सकता है आपको फोर बाई टू में भी देखने को मिले, हो सकता है आपको फोर बाई फोर में भी रहेगी, इस बात पे तो कोई शक नहीं। फोर बाई फोर के साथ आपको फोर बाई टू में भी देखने को मिले। वेरिएंट्स तो बहुत सारे रहेंगे। विथ सनरूफ आपको देखने को मिलेगी, विथ मून रूफ यानी पूरा देखने को मिलेगा, जो पैनारोमिक सनरूफ आप लोग कहते हैं वो भी देखने को मिलेगा, या हो सकता है कि बिना सनरूफ बिना मून रूफ के भी आए, यानी बहुत सारे वेरिएंट रहेंगे, अलग-अलग वेरिएंट के हिसाब से अलग-अलग प्राइस रहेगा। मेरे हिसाब से 18 लाख के आसपास से ये शुरू हो जाएगी। और अगर हम बात करें फाइव सीटर ये गाड़ी रहने वाली है, पीछे आपको बूट स्पेस भी देखने को मिलेगा अच्छा खासा, जो कि आप मिस करते थे महिंद्रा थार फाइव डोर में, वही टायर साइज़ आपको देखने को मिलेगा जो कि आपको आज के डेट में महिंद्रा थार में दिखाई देता है। वैसे मैं आपको बता दूं यहाँ पर ये जो महिंद्रा थार फाइव डोर या महिंद्रा रॉक्स है, ये कहीं ना कहीं यार काफ़ी ज़्यादा बायर्स को अपने तरफ अट्रैक्ट करने वाली है। जो महिंद्रा की स्कॉर्पियो लेना चाहते थे वो भी शायद थार रॉक्स पे आ जाएं, जो महिंद्रा थार थ्री डोर ले रहे थे वो भी थोड़ा इंतज़ार कर रहे हैं फाइव डोर का। बुकिंग वुकिंग्स के ऊपर मैं अलग से एक वीडियो बनाया बनाऊंगा, आप वो चेकआउट कर सकते हैं वीडियो। आज की वीडियो में सिर्फ और सिर्फ इंटीरियर की बात करेंगे। आपको जो ये महिंद्रा Thar Roxx का जो स्टीयरिंग देखने को मिलेगा वो आपको हूबहू देखने को मिलेगा जैसा आपको स्कॉर्पियो एन में दिखाई देता है या X U V seven double O में आता है, आपको वैसा स्टीयरिंग दिखाई देता है। सिक्स एयर बैग यहाँ पे अब मैंडेटरी है, तो सिक्स एयर बैग्स आपको स्टैंडर्ड देखने को मिलेगा। बाकी A B S, E B D ये सब तो सब में रहता ही है। हालांकि जो बेस वेरिएंट है उस पर क्या-क्या रहेगा क्या-क्या नहीं, तो मैं आपको बता दूं मेरे हिसाब से कि टच इंफोटेनमेंट सिस्टम जो है ये बेस वेरिएंट में बिल्कुल नहीं देखने को मिलेगा, और बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आपको बेस वेरिएंट में नहीं देखने को मिलेंगे, बट उसी के साथ आपको बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि टॉप मॉडल में दिखाई देने को मिलेगा। हो सकता है कि आपको यहाँ पे हीटेड सीट भी देखने को मिले, ऐसा मैं अज्यूम कर रहा हूँ, पर शायद ना भी मिले क्योंकि ये कहीं ना कहीं ऑफ रोडर व्हीकल है।
हालांकि ये जो वाइट कलर का इंटीरियर दिया गया है ना, जो आप यहाँ पे देख रहे हैं तस्वीरों में, तो मैं बता दूँ ये कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि एक ऑफ रोडिंग के हिसाब से सही नहीं है, क्योंकि एक ऑफ रोडर व्हीकल ऐसा होता है अगर उसका इंटीरियर वाइट कलर का हो तो बहुत जल्दी गंदी हो जाएगी। तो ब्लैक कलर का भी हो सकता है आपको इंटीरियर देखने को मिले। हालांकि अभी तक कोई भी ब्लैक कलर के इंटीरियर के साथ फ़ोटो सामने तो नहीं आई है मेरे हिसाब से। तो मैं यही कहता हूँ यार, अगर ब्लैक कलर में आएगी तो भी बहुत अच्छा रहेगा, इंटीरियर जिसका ब्लैक रहे तो बहुत बढ़िया रहेगा। बाकी देखते हैं कि और कंपनी क्या-क्या सोचती है इसके बारे में। हालांकि ये जो मेजर चीज़ें चीज़ें हैं जो कि हमें दिखाई दी हैं वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रही है। इंटीरियर इसका बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत दिखाई दे रहा है। जो आपको touch infotainment system Mahindra Thar three door में आती है वैसा नहीं, उससे थोड़ा एक लेवल ऊपर ही देखने को मिलेगा थार रॉक्स में। और प्राइसिंग मैंने आपको बताया कहीं अट्ठारह लाख से ये शुरू हो जाएगी, अट्ठारह लाख से ऑल the way तीस तीस लाख तक जाएगी ये, इस बात पे कोई शक नहीं। हो सकता है आपको फोर बाई टू में भी देखने को मिले, फोर बाई फोर तो आएगा, इस बात पे कोई शक नहीं, बस फोर बाई टू में भी देखने को मिलेगा। अगर कंपटीशन की बात करें तो इसका सीधा कंपटीशन होने वाला है गुरखा फाइव डोर के साथ। बट क्या गुरखा फाइव डोर उतना चली? तो जी नहीं दोस्तों, गुरखा फाइव डोर इतना नहीं चल पाई है जितना कि मेरे हिसाब से थार चली, क्योंकि थार का चार्म ही अलग है। फोर्स ज़्यादा एडवर्टीज़मेंट भी नहीं करता है, गाड़ी भी अपनी ज़्यादा मीडिया लोगों को बुलाता नहीं है अपने उसमें। तो कहीं ना कहीं यार ये मेरे को लगता है कि महिंद्रा थार का दबदबा यहाँ पे ज़्यादा बना रहेगा गुरखा की अगर हम बात करें फाइव डोर में। थार रॉक्स की और अगर इन्फॉर्मेशन की बात करें तो जो पीछे वाला गेट है वो आपको ऊपर, यानी कि जैसा स्विफ्ट विफ्ट में देखने को मिलता है ना, पहले वाली स्विफ्ट आती थी, या फिर आ, हम बात करें शेवले की आती थी, आ, बीट, शेवले की बीट में भी आपको वैसा डोर देखने को मिलता है, उसमें सेम वैसा ही आपको पीछे वाला डोर वैसे ही खुलेगा। बाकी जो फ्रंट के डोर हैं वो सेम आपको थार जैसे ही देखने को मिलेंगे। फ्रंट से अगर हम बात करें ना आगे से, तो काफ़ी ज़्यादा मेजर चेंजेस देखने को मिलेगा। अब शायद मेरे हिसाब से जो हेडलाइट्स है वो भी स्टाइलिश कर दिया गया, तो शायद आपको आफ्टर मार्केट जाना ना पड़े, क्योंकि आज की डेट पे जो थार आते हैं उसमें वैसा आपको डोर हेडलाइट्स का सेटअप नहीं देखने को मिलता है। ऑल्दो पीछे से अगर हम लुक्स की बात करें तो पीछे से वैसा ही उसका लुक्स है जैसा आपको थार थ्री डोर में दिखाई देता है, उसके अलावा कोई मेजर चेंजेस तो यहाँ पे नहीं है। तो मेरे हिसाब से यार ये जो चेंजेस हैं ये काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहे हैं। थार रॉक्स इंडिया में पंद्रह अगस्त को महिंद्रा इसको रिवील कर देगा। बुकिंग्स के बारे में पूरी जानकारी दूंगा। एक और चीज़ मैं बता दूं, इस पर्टिकुलर गाड़ी की इतनी हाइप बन चुकी है ना कि मैं आपको बता दूं सारे यूट्यूबर्स लेंगे इसको, आधे से ज़्यादा जनता लेना चाहेगी इसको।
तो कहीं ना कहीं अगर हम बात करें वेटिंग पीरियड का तो इसके ऊपर कम से कम तीन साल, दो साल का वेटिंग पीरियड आपको देखने को मिलेगा। जैसा सेम केस हुआ था महिंद्रा थार में, वैसा ही आपको इसमें भी देखने को मिलेगा। शायद उससे ज़्यादा देखने को मिले, क्योंकि अभी ये गाड़ी मच मोर प्रैक्टिकल हो गई है as compare to three door, क्योंकि थ्री डोर आपको पता है सीट पीछे करके तो काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है एक एज वुमेन या एक मतलब बूढ़े व्यक्ति को अंदर बैठने के लिए। तो कहीं ना कहीं ये ज़्यादा प्रैक्टिकल हो गई है और ये रहता भी है। इवन दो अगर आप बात करें थार आपको फोर बाई टू में भी अच्छे खासे वेटिंग पीरियड में दिखाई देता है, तो मेरे हिसाब से कि इस पर भी आपको अच्छा खासा वेटिंग पीरियड देखने को मिलेगा। बाकी मैं आपको बता दूं यहाँ पे और कोई जो भी अपडेट आएंगे उसके बारे में मैं हमेशा आपको स्टे ट्यून हमेशा अपडेट करता रहूँगा। उसके लिए आपको करना क्या है, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन दबा देना है, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन पहुँच जाए। इसी के साथ यार आप लोगों के सपोर्ट की मुझे काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है और आप लोग मुझे बहुत ज़्यादा प्यार करें। इसी तरह से बहुत सारी गाड़ियाँ, मैं तीन गाड़ी है जो अगस्त में लॉन्च होने वाली है। अगर हम बात करें यहाँ पर सिट्रॉइन की बसाल्ट, टाटा की कर्व और महिंद्रा थार, सबकी नज़र इन तीन गाड़ी के ऊपर है। तो देखते हैं मैं आपको कैसे अपडेट करूंगा, आप खुद बताइएगा आपको ये वीडियो कैसी लगी। बाकी फोर व्हीलर चाहते हैं प्रॉपर तरीके से सीट बेल्ट, टू व्हीलर चाहते हैं हेलमेट जरूर पहने, safety number one priority. Signing off, Raftaar 7811। जय हिंद, जय भारत।